Hello friends, welcome again. आज की इस वीडियो में हम Ather Rizta के चार्जर की पूरी डिटेल शेयर करने वाले हैं। कितने वॉट का आता है, चार्जिंग टाइम कितना है, कैसे यूज करना है, MCB protection लगाना चाहिए या नहीं, अर्थिंग करना जरूरी है या नहीं, कुछ वार्निंग्स भी। तो वीडियो पूरी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, इसलिए वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना। एंड I promise आप इस वीडियो से कुछ नया सीख के जाओगे। So let's start. तो सबसे पहले आपको डिलीवरी के वक्त क्या ध्यान रखना है, जब आप अपने एथर स्कूटर की डिलीवरी लेने जाओगे तब आपको उसके चार्जर पर लिखे सीरियल नंबर को इनवॉइस में लिखे चार्जर के सीरियल नंबर के साथ मैच कर लेना है, वरना क्या होगा कि बाद में आपको वारंटी क्लेम में इश्यू आ सकते हैं। ऐसा मेरे साथ हो चुका है। शोरूम से कॉल आया कि उनकी एक मिस्टेक की वजह से चार्जर चेंज हो चुका है, तो मुझे तुरंत जाके उसे रिप्लेस करना पड़ा। तो ऐसा आपके साथ नहीं होना चाहिए। रिस्टा के साथ कितने वाट का चार्जर मिलेगा? तो Rizta S and Z 2.9 kilowatt hour battery pack के साथ आपको साढ़े तीन सौ वाट का चार्जर मिलेगा, जो बैटरी को zero to hundred percent charge करने में करीबन आठ घंटे का समय लेगा। और Rizta Z three point seven kilowatt hour के साथ आपको सात सौ वाट का चार्जर मिलेगा, जो zero to hundred percent charge करने में साढ़े पाँच घंटे लेगा। आगे हम इसका रियल charging test भी करेंगे। आपको कुछ इस प्रकार के बैग में चार्जर मिलेगा। ये है PRCD, ये है कनेक्टर और ये main charger unit. Input cable 2 metre and output cable 1.2 metre है। चार्जर अराउंड 1.6 केजी का है। इसका ऑपरेटिंग टेम्परेचर है 0 से 50 डिग्री सेल्सियस। इस पर इनपुट वोल्टेज 230 वोल्ट लिखा है और ये 180 वोल्ट से 280 वोल्ट तक काम कर सकता है। मतलब ये 280 वोल्ट तक का हाई वोल्टेज सह लेगा, पर अगर आपके घर में उससे ज़्यादा वोल्टेज फ्लक्चुएशन होते हैं, वैसे होते नहीं है, तो सिर्फ तभी आपको स्टेबिलाईजर की जरूरत पड़ेगी, otherwise stabiliser is not required. इसका इनपुट करंट मैक्सिमम पाँच एम्पियर है और आउटपुट सिक्स एम्पियर। चार्जर में आपको पाँच एम्पियर का प्लग मिलेगा, जिसे आप अपने घर के पाँच एम्पियर या तो फिर छः एम्पियर सॉकेट में आराम से यूज कर सकते हैं। चार्जर में लगा ये PRCD आपको इलेक्ट्रिक शॉक से बचाता है। PRCD वर्किंग कंडीशन में रेड लाइट दिखाता है। जब चार्जर में कोई फॉल्ट आता है तब ये ट्रिप हो जाता है, रेड लाइट बंद हो जाती है एंड ट्रिप होने के बाद इसे ऑफ करके दोबारा से ऑन करने पर ये स्टार्ट हो जाएगा। अगर रेड लाइट फिर भी ग्लो नहीं होती है तो आपको कस्टमर सपोर्ट से बात करनी चाहिए। How to charge, plug it and switch on. Make sure कि स्विच पहले से ऑन नहीं होना चाहिए। PRCD में रेड लाइट ग्लो हो रही है। चार्जर मेन यूनिट में ग्रीन लाइट ऑन है, मतलब it's ready to charge. अब कनेक्टर को गाड़ी के चार्जिंग पॉइंट में इंसर्ट करना है। मेक श्योर अच्छे से अंदर जाना चाहिए। ये देखिए स्क्रीन पर शो हो रहा है, charger is detected. To charge turn key off. Key अगर ऑन है तो चार्ज नहीं होगा। जैसे ही मैं की को ऑफ करूंगा क्लिक की साउंड आएगी। इसका मतलब है कनेक्टर में लॉक लग गया है, चार्जिंग स्टार्ट हो चुकी है। चार्जिंग के दौरान चार्जर की ग्रीन लाइट ब्लिंक करेगी और जब चार्जिंग हमारा 100% हो जाएगा तब ये ब्लिंक करना बंद कर देगी। कनेक्टर लॉक है, अब इसे बाहर खींचने की गलती बिल्कुल भी मत करना, वरना ये टूट सकता है। इसे अनलॉक करने के लिए गाड़ी की की को ऑन करना पड़ता है। क्लिक की साउंड आएगी एंड कनेक्टर अनलॉक हो जाएगा। Charging is stop. अब इसे आप मेन स्विच ऑफ करके निकाल सकते हैं।
Charging test. मैं अभी रात के 11 बजे से चार्ज पे लगा रहा हूँ। बैटरी अभी 8% चार्ज है। सो अभी सुबह हो चुकी है और 6 बजे हैं। चार्जिंग 90% हुआ है। तो इसने रिमेनिंग 82% चार्ज करने में 7 घंटे का टाइम लिया। इस हिसाब से 0 टू 100% चार्ज करने में ये साढ़े आठ घंटे का टाइम लेगा। एक घंटे में ये करीबन 12% बैटरी को चार्ज करता है, तो 1% चार्ज करने में ये 5 मिनट लेता है। अगर आपको कहीं 10 किलोमीटर जाना है तो आपको इसे एक घंटा चार्ज पे लगा के ही जाना पड़ेगा। फिर भी अगर आप इसे फास्ट चार्ज करना चाहते हैं तो इसका 700 वाट का एथर डिओ चार्जर 14,000 में वेबसाइट पे अवेलेबल है, आप उसे परचेस कर सकते हैं। तो अब जब हमें इसका चार्जिंग टाइम पता है तो हम 10 एम्पियर स्मार्ट प्लग का यूज़ करके इसका ऑन ऑफ टाइम शेड्यूल कर सकते हैं। तो जो लोग अपनी ईवी को नाइट में 85% या तो 90% ही चार्ज करना चाहते हैं वो रिमेनिंग बैटरी परसेंटेज का कैलकुलेशन करके ऑन ऑफ टाइमिंग सेट करके आराम से सो सकते हैं। अब बात करें एनर्जी कंजप्शन की, तो Rizta 2.9 kilowatt hour battery pack में 0 टू 100% चार्ज के लिए 3 unit and 3.7 kilowatt hour pack के लिए 4 यूनिट तक कंज्यूम होती है। चार्जर में फ़ैन लगा हुआ है तो चार्जिंग के वक्त ये बिल्कुल भी गर्म नहीं होता। मैंने दो दो घंटे में इसकी बैटरी भी चेक की, हॉट तो छोड़ो वार्म तक नहीं हुई, मतलब एथर की बैटरी सच में कूल है। अगर आप अपनी बैटरी हेल्थ गुड बनाए रखना चाहते हैं तो बैटरी को 20% से डाउन नहीं होने देना है एंड 90% से ऊपर चार्ज नहीं करना है। लॉन्ग ड्राइव के बाद 15 मिनट बाद ही चार्जिंग में लगाना है। Handlings and warnings. Don't use extension board for charging, क्योंकि जहाँ भी कनेक्शन लूज होगा चार्जिंग में दिक्कत आ सकती है। एक्स्ट्रा केबल को सर्कल मत कीजिए क्योंकि उसकी वजह से कॉइल बनती है एंड फिर करंट की वजह से मैग्नेटिक फील्ड बनेगी, loss of energy. Charger waterproof नहीं है तो रेनिंग डेज में आउटसाइड चार्जिंग नॉट अलाउड. अगर आपके घर इमरजेंसी जनरेटर लगा हुआ है तो उस पर आप बिल्कुल भी चार्ज मत करना। चार्जर में पीछे वेंट्स है वेंटिलेशन के लिए, सो ये ब्लॉक ना हो जाए उसका ध्यान रखना है। ये पूरा मेटल का है तो प्लीज़ बच्चों को इससे दूर रखें। Charging protection. और एक छोटा सा डाउट होता है हमारे मन में कि क्या हमें MCB लगवाना चाहिए। देखिए मेरे घर में पहले से 16 एम्पियर के MCB लगे हुए हैं तो मुझे अलग से कोई MCB लगाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप मीटर से डायरेक्ट कनेक्शन ले रहे हैं या आपके घर में 16 एम्पियर से ज़्यादा बड़ी MCB लगी हुई है तो आपको अपने स्विच बोर्ड के पास 16 एम्पियर की MCB लगा लेना चाहिए, क्योंकि जब ये चार्जर 16 एम्पियर से ज़्यादा का करंट ड्रॉ करेगा तब MCB ट्रिप हो जाएगी। वैसे ये 5 एम्पियर से ज़्यादा लेने वाला नहीं है। और एक क्वेश्चन रहता है अर्थिंग से रिलेटेड। देखिए यहाँ पर अर्थिंग की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि गाड़ी में प्लास्टिक मटेरियल यूज़ हुआ है तो आपको शॉक लगने वाला नहीं है। पर अगर आप इसका चार्जर देखें तो यहाँ पर अर्थिंग का साइन बना हुआ है और ये मेटल का है तो इसमें शॉक लगने के भी चांसेस ज़्यादा है। और मेरे वाले चार्जर में करंट लग रहा है, मैं आपको टेस्टर से दिखा देता हूँ। ये देखिए टेस्टर ग्लो कर रहा है, तो बच्चों के लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं है। तो आपको इस चार्जर के लिए अर्थिंग करना है तो अलग से कर सकते हैं। अगर आपके घर अर्थिंग किया हुआ है तो आपको अलग से अर्थिंग करने की कोई ज़रूरत नहीं है। मेरे घर में अर्थिंग नहीं है तो मैं जिस सॉकेट में चार्जर लगाने वाला हूँ उस सॉकेट के अर्थिंग पॉइंट से एक केबल लगा के बाहर निकाल लिया है। चार्जर लगा के स्विच ऑन है। ये देखिए टेस्टर ग्लो कर रहा है, मतलब चार्जर में अर्थिंग कनेक्शन प्रॉपर है और यहाँ पे करंट आ रहा है। अब हम इसे ग्राउंड अर्थिंग कर देंगे। यहाँ पर पपाया का पेड़ निकल आया था और इसने पूरी पाइप लीक कर दी है। हमें मौका मिल गया है इसकी जगह अर्थिंग करने का। अर्थिंग बिल्कुल ही नॉर्मल करना है, ज्यादा खर्च करने की जरूरत नहीं है। मैंने एक आयरन रॉड लिया है और इसे जमीन में घुसा दिया है। अब इससे तार कनेक्ट कर लेंगे। तार आप कोई भी एल्यूमिनियम या तो कॉपर का यूज कर सकते हैं। गड्ढे में आप चाहो तो सॉल्ट एंड कोल भी डाल सकते हैं, ऑप्शनल है, पर पानी हफ्ते में एक बार जरूर डालना है। चलिए अब देखते हैं करंट लग रहा है या तो फिर नहीं। तो यहाँ पर टेस्टर ग्लो नहीं कर रहा, चार्जर में भी टेस्टर अब ग्लो नहीं कर रहा। तो यहाँ पर हमारा जो अर्थिंग है वो सक्सेसफुली हो चुका है। बात करें वारंटी की तो चार्जर पर आपको तीन साल की वारंटी मिलेगी। Cost cutting, Ather ने अपने चार्जर में Cost Cutting करना शुरू कर दिया है। पहले S and Z two point nine variant में सेम चार्जर आता था, पर अब एस वेरिएंट में आपको पी आर सी डी नहीं मिलेगा। एंड शोरूम में मैंने देखा था एस वेरिएंट का चार्जर भी अलग कर दिया गया है और इन्होंने कनेक्टर भी चेंज कर दिया है। पहले Z two point nine kilowatt hour में इस प्रकार का मस्त कनेक्टर आता था, अब इन्होंने मुझे ये वाला दिया है। Ather Fast Charger, Ather का फास्ट चार्जर जीरो से एटी परसेंट चार्ज करने में 45 मिनट्स का टाइम लेता है। मैंने 32% पर गाड़ी चार्ज में लगाई थी, आधे घंटे में इसने 80% करके दे दी। समझ लो कहाँ आठ घंटे और कहाँ 45 मिनट्स। बैटरी पर लोड पड़ता है, तो बार बार फास्ट चार्जर का यूज़ मत करो, सिर्फ इमरजेंसी के सिवाय। Repeated fast charging battery life को ख़राब करती है। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियोज़ पर रिस्टा को लेकर और भी वीडियोज़ अवेलेबल हैं, प्लीज़ ज़रूर चेकआउट कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।